Welcome to SARASWATI CLASSES. आज हम विषाणु या वायरस से जितने भी रोग होते हैं उसको एक ट्रिक से समझेंगे। लास्ट वीडियो में हमने जीवाणु या बैक्टीरिया से जितने भी रोग होते हैं उसको समझा था। जिन लोगों ने उस वीडियो को अभी तक नहीं देखा, मेरी रिक्वेस्ट है कि वो उस वीडियो को देख लें और उस वीडियो का लिंक मैं अपनी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ ताकि आपको लिंक आसानी से प्रोवाइड हो जाए। आइए देखते हैं विषाणु या virus se hone wale rog. ट्रिक है कि रेखा हमें रेखा हमें हिट करके पोछे या पीछे छोड़ गई। रेखा हमें हिट करके पीछे छोड़ गई, हमें पीछे को पोछे मानना है। आइए देखते हैं। रे से बना रेबीज, रे से बना रेबीज। अब ये होता किससे है? ये कुत्ते, बिल्ली या बंदर के काटने से होता है। कुत्ते, बिल्ली या बंदर के काटने से होता है। कुत्ते, बिल्ली या बंदर के काटने से होता है। ये इसके रो, जो रोगजनक है वो रेबेडो वायरस है, रेबेडो वायरस है। ये कुत्ते, बिल्ली या बंदर के काटने से होता है। जो इसके रोगजनक है, जो इसको फैलाते हैं इस रोग को, वो रेबेडो वायरस है। वो जो इससे प्रभावित अंग है वो तंत्रिका तंत्र है। इससे जो प्रभावित अंग है वो तंत्रिका तंत्र है। आगे देखिए, खा से बना खसरा या इसे मिजलस भी कहते हैं। क्या कहते हैं? मिजलस भी कहते हैं। ये रुबियोला वायरस के कारण फैलता है। ये रुबियोला वायरस के कारण फैलता है। इसके जो रोगजनक का नाम क्या है? Rubeola virus, rubeola virus. जो इससे प्रभावित अंग है वो शरीर, पूरा शरीर है। पूरा शरीर कैसे? इस रोग के कारण पूरे शरीर पर लाल दाने होने लगते हैं, लाल दाने होने लगते हैं। आगे है से बना हर्पीज, है से बना हर्पीज, हर्पीज। ये रोग हर्पीज नामक विषाणु के कारण होता है, हर्पीज नामक विषाणु के कारण होता है। इससे पूरे शरीर पर, इससे पूरे शरीर पर सूजन आ जाती है। पूरे शरीर मतलब त्वचा पर सूजन आ जाती है, त्वचा पर सूजन आ जाती है। ये हर्पीज नामक विषाणु के कारण होता है। आगे मे से बना मेनिनजाइटिस, इसे मस्तिष्क या दिमागी बुखार भी कहते हैं। इसे मस्तिष्क या दिमागी बुखार भी कहते हैं। इससे जो प्रभावित अंग है वो मस्तिष्क होता है। इसके कारण पूरे दिमाग में बहुत तेज बुखार हो जाता है, तेज बुखार हो जाता है, तेज बुखार होता है। इससे जो प्रभावित अंग है वो कौन सा है? मस्तिष्क, जिसके कारण तेज बुखार हो जाता है। आगे हिट, ही से बना हेपेटाइटिस या पीलिया, हेपेटाइटिस या पीलिया। इससे जो प्रभावित अंग है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रोग है। इससे जो प्रभावित अंग है वो यकृत या लीवर माना जाता है, लीवर होता है। इससे प्रभावित अंग वो यकृत या लीवर होता है, यकृत या लीवर होता है, यकृत या लीवर होता है। ये हेपेटाइटिस वायरस के कारण फैलता है, हेपेटाइटिस वायरस के कारण फैलता है, हेपेटाइटिस वायरस के कारण फैलता है। और ये जो ये जो फैलता है, ये कई बार पूछा था कौन सी विधि से फैलता है, तो ये संचरण विधि से फैलता है। कौन सी विधि से? संचरण विधि से फैलता है। इससे जो प्रभावित अंग है वो यकृत या लीवर होता है। ये हेपेटाइटिस वायरस के कारण फैलता है। ये फैलता कौन सी विधि है? संचरण विधि से। आगे हेपेटाइटिस के कई प्रकार होते हैं, जैसे ए बी सी। आगे देखते हैं, टी से बना ट्रेकोमा, टी से बना ट्रेकोमा। इससे जो मुख्य अंग प्रभावित होता है, इससे जो मुख्य अंग प्रभावित होता है वो आंख होती है। कौन सी होती है? आंख। ट्रेकोमा से प्रभावित अंग कौन सा है? आंख। क्या होता है इसके अंदर जो आंख में कार्निया होती है उसमें काफ़ी ज़्यादा वृद्धि हो जाती है, कार्निया में काफ़ी ज़्यादा वृद्धि हो जाती है, जिसके कारण इस रोग से पीड़ित व्यक्ति हमेशा निंद्राग्रस्त अवस्था में रहता है। कौन सी अवस्था में? निंद्राग्रस्त अवस्था में रहता है। इससे प्रभावित अंग कौन सा है? आंख। और आंख में जो कार्निया होती है उसमें काफ़ी ज़्यादा वृद्धि हो जाती है, काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो जाती है वो कार्निया, जिसके कारण ये रोगी व्यक्ति हमेशा निंद्राग्रस्त अवस्था में रहता है। आगे देखते हैं, रेखा से हो गया, हम हमें से हो गया, हिट से हो गया। आगे करके से कोई शब्द नहीं बनेगा, करके से कोई शब्द नहीं बनेगा। आगे पो से बना पोलिया, ए से बना एडस, चे से बना चेचक, और छो से बना छोटी माता, डै से बना डेंगू, गै से बना गलसौंद और ई से बना इन्फ्लूएंजा। आगे देखते हैं, पो से पोलियो, क्या बना? पोलियो। क्या बना? पोलियो। आगे पोलियो देखते हैं, पोलियो में क्या क्या मेन बातें होती हैं। मतलब इससे जो प्रभावित अंग होता है वो जो जो क्षतिग्रस्त अंग है शरीर का, वो तंत्रिका तंत्र या नर्वस सिस्टम होता है, तंत्रिका तंत्र या नर्वस सिस्टम होता है। इसमें जो पीड़ित व्यक्ति है उसे ओरल पोलियो वैक्सीन दी जाती है। इसमें जो पीड़ित व्यक्ति है उसे ओरल पोलियो वैक्सीन दी जाती है, ओरल पोलियो वैक्सीन दी जाती है। कौन सी वैक्सीन दी जाती है? ओरल पोलियो वैक्सीन दी जाती है। इससे जो प्रभावित अंग है वो तंत्रिका तंत्र होता है।
और जो इसमें उपचार के लिए जो दवाई दी जाती है वो ओरल पोलियो वैक्सीन दी जाती है। जो इसके लक्षण होते हैं कि इस, इसके रोग के, वो होता है मांसपेशी या संकुचन में अवरोध होने लग जाता है, बेहोशी के समान निंद्रा आने लग जाती है, बेहोशी के समान निंद्रा आने लग जाती है। आगे देखते हैं एड्स। ये एड्स मतलब ये तो acquired immuno deficiency virus, acquired immuno deficiency syndrome, sorry syndrome. ये कौन से रोग के कारण होता है, इसका रोगजनक क्या होता है, वो होता है H I V, human immuno deficiency virus इसका रोगजनक होता है। इससे होता क्या है, जिसको ये रोग हो जाता है उस व्यक्ति में रोगों से लड़ने की क्षमता कम हो जाती है, मतलब रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है। एक अगर उस व्यक्ति को एक रोग लग गया, फॉर एग्जांपल जैसे खांसी जुकाम, तो कई महीनों तक लगा रहता है, वो ठीक नहीं होता, रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है, रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है। आगे देखते हैं चेचक। चेचक मतलब कि इसे स्मॉल पॉक्स भी कहते हैं। क्या कहते हैं? स्मॉल पॉक्स भी कहते हैं, स्मॉल पॉक्स भी कहते हैं। इससे जो इसका इसका जो रोगवार रोगवाहक होता है या रोगजनक होता है वो वेरियोला वायरस होता है। क्या होता है? वेरियोला वायरस, वेरियोला वायरस होता है। इससे जो प्रभावित अंग होता है वो पूरा शरीर होता है। प्रभावित अंग कौन सा होता है? पूरा शरीर होता है। शरीर पर लाल चकते दाने निकल आते हैं काफ़ी सारे। चे से बना चेचक, इसे स्मॉल पॉक्स भी कहते हैं। जो इसका रोगजनक होता है वो वेरियोला वायरस होता है, वेरियोला वायरस होता है। और इससे पूरे शरीर प्रभावित होता है। शरीर कैसे? पूरे शरीर पर लाल दाने विकसित हो जाते हैं। आगे बना छो से बना छोटी माता, इसे चिकन पॉक्स भी कहते हैं। क्या कहते हैं? चिकन पॉक्स भी कहते हैं। इसमें क्या होता है, ये किस रोग के कारण फैलता है? ये वेरिसेला जोस्टर वायरस के कारण फैलता है। वेरिसेला, वेरिसेला जोस्टर वायरस के कारण फैलता है। इससे भी पूरा शरीर ही प्रभावित होता है, पूरे शरीर पर लाल दाने विकसित हो जाते हैं। इस रोग में भी पूरे शरीर पर लाल दाने विकसित हो जाते हैं, लेकिन इसमें जो लाल दाने निकलते हैं उसमें से काफ़ी सारा पानी निकलने लगता है, काफ़ी फुफोले से बन जाते हैं। चिकन छोटी माता का कहते हैं चिकन पॉक्स। इसका जो रोगजनक होता है वो वेरिसेला जोस्टर वायरस होता है। इससे जो प्रभावित अंग होता है वो पूरा शरीर होता है, उसमें लाल दाने फफोले जैसे निकलने लगते हैं और लाल दानों से पानी निकलने लगता है। आगे बना छोड़, छो से बना छोटी माता, डैश से बना डेंगू, डैश से बना डेंगू। इसे हड्डी तोड़ वायरस ज्वर भी कहते हैं। ये काफ़ी घातक ज्वर होता है, इससे मच्छर से फैलता है, ये हड्डी तोड़ ज्वर भी कहते हैं, हड्डी तोड़ ज्वर भी कहते हैं।
इसमें होता कैसे है, ये डेंगू वायरस के कारण फैलता है। ये डेंगू, इसका जो जनक होता है वो डेंगू वायरस होता है। इसका जो जनक होता है वो डेंगू वायरस होता है। डेंग-, डेंगू, डेंगू वायरस इसका रोगजनक होता है। लेकिन इसका जो इसको रोग इसको फैलाने का काम करती है, इसका वाहक होती है, वो एंडिस एजिप्टाई मच्छर होता है। एंडिस एजिप्टाई मच्छर होता है। एंडिस एजिप्टाई मच्छर होता है। एंडिस एजिप्टाई मच्छर होता है, इसको फैलाने का काम करता है। डैश से बना डेंगू, इसे हड्डी तोड़ ज्वर भी कहते हैं। इसका जो रोग, इसका जो रोगजनक होता है, जो इसको पैदा करता है, वो डेंगू वायरस होता है। लेकिन इसका वाहक जो लोगों में इस डेंगू को पैदा करता है वो एंडिस एजिप्टाई मच्छर होता है। इससे होता क्या है मेनली, इससे जिसको ये मतलब रोग होता है, जिसको डेंगू होता है, उसमें प्लेटलेट्स की कमी आ जाती है। प्लेटलेट्स, प्लेटलेट्स, प्लेटलेट्स की कमी आ जाती है। होता क्या है कि इसको रोग को दूर करने के लिए सबसे बड़ा उपचार क्या होता है, बकरी के दूध पिलाए जाते हैं। इस रोग के बचाव के कारण जिस व्यक्ति को ये रोग होता है उसे बकरी का दूध पिलाया जाता है प्लेटलेट्स को दूर करने के लिए। आगे गलसोंद, गलसोंद, इसे मम्पस भी कहते हैं। क्या कहते हैं? मम्पस भी कहते हैं, मम्पस। इसमें होता क्या है, जो इसको, इसको फैलाने का काम करता है, जो इसके रोग का विषाणु का नाम होता है वो मिक्सो वायरस पैरोटाइटिस होता है। मिक्सो वायरस पैरोटाइटिस होता है, मिक्सो वायरस पैराटाइटिस होता है, पैरा पैरोटाइटिस होता है, पैरोटाइटिस होता है। इससे जो प्रभावित अंग होते हैं वो हमारी लार ग्रंथियां होती हैं, हमारी लार ग्रंथियां होती हैं। जो प्रभावित अंग है वो हमारी लार ग्रंथियां होती हैं। गैस से बना गलसोंद, इसे मम्पस भी कहते हैं। इससे जो इसको रोग को फैलाने का जनक होता है, इसको रोग को फैलाता है, वो मिक्सो वायरस पैरोटाइटिस होता है। इससे जो प्रभावित अंग है हमारे शरीर का वो हमारी लार ग्रंथियां होती हैं, लार ग्रंथियां होती हैं। आगे ई से बना इन्फ्लुएंजा, ई से बना इन्फ्लुएंजा। जो इसका रोग जनक है वो myxo virus, myxo virus, myxo virus influenzae होता है, इन्फ्लुएंजाई। इसके अंदर मिक्सो वायरस पैरोटाइटिस होता है, इसके अंदर मिक्सो वायरस इन्फ्लुएंजाई होता है। होता क्या है, इससे जो प्रभावित अंग होता है, वैसे तो पूरा शरीर होता है, वैसे तो पूरा शरीर होता है, लेकिन मुख्य रूप से अगर माने, मुख्य रूप से माने तो इससे प्रभावित अंग श्वसन तंत्र होता है, श्वसन तंत्र होता है। वैसे तो इससे प्रभावित अंग पूरा शरीर होता है, लेकिन अगर मुख्य रूप से माने तो श्वसन तंत्र होता है। इसके लक्षण क्या होते हैं, इससे तेज बुखार होने जाता है, पूरे शरीर में दर्द होने जाता है, सिर दर्द होता है, जुकाम होता है, खांसी, इस रोग के लक्षण होते हैं।
Thank you. जिन लोगों को ये वीडियो अच्छा लग रहा है, जिन लोगों को मेरी पहले वाली वीडियो अच्छी लगी है, तो कृपया नीचे लाइक और कमेंट जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो जो मैं बना रहा हूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। धन्यवाद।